आप सभी का मेरे कैनल पर एबाफ फिर से स्वागत है इस समय हम लोग आगरा फोर्ट पर बन रहे हैं अंडरगरॉंड मेट्रो स्टेशन को देखने आये हैं और आपनों को साफ साफ दिखाई दे रहा होगा कि यह जो ग्रीन कलर की पार्टीशन से घिरा हुआ एरिया है इसको कुछ और अभी बढ़ा रहा है इसको इसलिए बढ़ाया जा रहा है क्योंकि टीबियम मशीन जो इस समय इस ग्रीन पार्टीशन के अंदर पार्ट में रखी हुई है और उस पार्ट को जोड़ने के लिए काफी बढ़ा एरिया चाहिए होता है मेरे पार्ट तू के वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि टीबियम मशीन की लंबाई लगबग 120 मीटर होती है और ये पार्ट में साइट तक लाई जाती है और इन्हीं पार्ट को असेंब्ल करने के लिए इस एरिया को बढ़ाया जा रहा है और आपनों को ये भी बताता चलता हूँ कि सबसे पहले टनल जो है वो आगरा फोर्ट से आरबियस कॉलिक तक बनाई जाएगी उसके बाद सेकेंड फेज में ये ताज गेट और फतेबाद रोड की और आरम होगी पूरे रोड पर टनल बनाने में काफी समय लगता है क्योंकि टीबी एम एच दिन में लगबग 40 या 50 मीटर की टनल बना सकती है और पूरा एरिया लगबग 7.9 किलो मेटर या 8 किलो मेटर तक का है और इस समय हम लोग पहुँचे हैं फतेबाद रोड के एलिवेटेड स्टेशन को देखने के लिए और आप लोग देख सकते हैं उपर स्टेशन की च्छतों को बनाने के लिए स्ट्रक्चर का कारे लगबग पूरा हो चुका है और इसके बाद इसी स्ट्रक्चर पर रूफिंग की जाएगी और ये रूफिंग दो प्रकार से की जाती है एक तो पॉलिकार्बनाइट शीट से हैं और दूसरा स्टील शीट से polycarbonite sheets जो होती है वो steel sheets के तुलना में कुछ अधिक टिकाओ और मजबूत होती है और इसकी सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि ये five proof होती है और heat resistance भी होती है जबकि steel sheets में ऐसा नहीं होता है और polycarbonite sheets की एक खासियत ये भी होती है कि इससे होकर natural light या sunlight भी जिससे आप कहते हैं वो होकर पास हो सकती है और जाज़त और metro stations पर polycarbonite sheets का भी उपयोग किया जाता है कुछ एक stations ऐसे हैं जहां पर steel sheets का भी उपयोग किया जाता है और बाकी जो आप लोग उपर की और structure देख रहे हैं ये पूरा structure steel alloy से बना हुआ होता है और इस पर sheets को nut bolts और welding द्वारा फिट किया जाता है और ये जो उपर आप लोग corridor देख रहे हैं इन corridor पर track बिछाने से पहले electrification का काम भी अभी किया जाना है ये left side की और देखें आप ये जो लाल रंग की boundary आप नों को नजर आ रही है ये मोगल शेरटन होटल की boundary है जो कि आगरा का एक सबसे बड़ा five star होटल है सामने की और देखिए ये यहां तक corridor बनाने के बाद पता हैं क्यों उसे बीक में अभी छोड़ दिया गया है हो चकता इसके पीछे कोई इनका technical reason हो जिसका रंखे से बाद में बनाया जाता हूँ और अब हम लोग इस track के साथ साथ आगे की और चल रहे हैं फते बाद road के बाद पढ़ने वाले metro station की और जिसका के नाम है बसाई road metro station जाता, जाता है और सामने आपनों को ये येलो कलर का ठीक वैसा ही स्ट्रक्चर दूप से नजर आ रहा होगा ये है बसाई रोड एलिवेटेड मेट्रो स्टेशन का प्लेट फॉर्म का डूफिंग का स्ट्रक्चर चलिए कुछ और आगे चल कर देखते हैं पिछली बार जब मैं यहां पर आया था तो यह जो बीक में आप लोग पार्टेशन देख रहे हैं वाइट कलर का ये तब बनाया जा रहा था और यह लगबग लगबग अब 98 परसंट या 99 परसंट तक पूरा हो चुता है और अब अब आप लोग देखें बसाई रोट के मेट्रो स्टेशन के प्लेट फॉर्म का स्ट्रक्चर जिसके अभी रूफिंग करने बाकी है जिसके अभी रूफिंग करने बाकी है अब आप लोग अपने लेफ्ट साइट के और देखें यहाँ पर खुदाई इसलिए की गई है क्योंकि यहाँ पर जब मैं पिछली बार आया था तब यहाँ पर अंडरग्राउंड लेक्टिफिकेशन के लिए केबल डाली जा रही थी जो अब डलकर लगबग लगबग पूरी हो चुकी है और अब इस जगा को प्लेन किया जा रहा है आग्रा के अधिकतर सभी बड़े बड़े फाइस स्टार और थ्री स्टार होटल्स आप लोगों को इसी जगा पर पते बाद रोट पर देखने को मिलें के अब मैं आप लोगों को फूरी साइड से भी इस डूफिंग स्पेक्टर को दिखाता हूं यह देखे आप लोगों फूरी साइड से यह देखे लोगों अब आगे कि और वापस चलेंगे तीसरे और लास्ट टीडी आई मौल एलिवेटेड मैट्र स्टेशन की और जिसी कि ताज इस प्रेट एलिवेटेड मैट्र स्टेशन भी कहा जाता है यहां से जाते वकट तो यह तीसरा मैट्र स्टेशन होगा प्रम्तु इस रूट पर आगरा मैट्र का यह सबसे पहला मैट्र स्टेशन होगा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरा यह वीडियो देखने के बाद आप लोग अपनी राय मुझे इस वीडियो के बारे में कमेंट करके अवश्य बताएं और मेरे चैनल को अधिक से अधिक संक्या में सब्सक्राइब करें क्योंकि आपका मोटिवेशन ही मेरे को और बहतर वीडियो बनाने के लिए प्रिडित करेगा और यदि आप मैट्रों से सम्मंदित किसी खास प्रकार का वीडियो देखना चाहते हैं तब वो भी मुझे कमेंट करके बताएं ताकि मैं आपनों की पसंद के आधार पर वीडियो बना सकूँ और अब आप लोग सामने के और देखिए ये जो वाइट कलर का आपनों को स्ट्रक्चर नजर आ रहा है ये है आगरा के सबसे पहले एलिवेटरिट मैट्र स्टेशन ताज इस गेट या टीडियाई मॉल मैट्र स्टेशन का रूफिंग का स्ट्रक्चर इस स्ट्रक्चर का कलर वाइट रखा गया है शाय देशी लिए वाइट रखा गया हो क्योंकि ये मैट्रो स्टेशन आगरा मैट्रो का सबते पहला मैट्रो स्टेशन है इन तीनों ही एलिवेटिड मैट्रो स्टेशन पर लिफ्ट लगाने का काम भी लगबग पूरा हो चुका है और अभी लिफ्ट में कुछ फर्नेशिंग या फाइनल टचिंग वगएरा बाकी है जो अभी की जा रहे हैं यह जो लेफ्ट साइड के और आप लोग देख रहे हैं इस सर्यों के केजिस जैसे यह बना जा रहे हैं इन पर बादने यह जो आपको पिलर्स के जीश में खाली जगा दिख रही है इस वाल बना कर इसे कवर किया जाएगा और यहां से बार आते ही आपके ठीक लेफ्ट साइड की और सामने की और ही मेक डोनल्ड चेन का आगरा का सबसे बड़ा डेस्टोरेंट बना हुआ है सामने की और देखिए पता नहीं है भाई सब क्यों अपनी कार को उल्टा ही चलाई जा रहे हैं इतनी बीजी रोट पर कभी कभी चलते चलते कई पकार की अजीब सी चीजे भी देखने को मिल जाती हैं और अब आप लोग देखिए दूसरी और से ताज इस गेट यहार टी डी आई मॉल के एलिवेटेड मैट्र स्टेशन की डूफिंग का स्ट्रक्चर प्राइट साइट की और मुर्ने पर आपनों को जो ताजी स्ट्रेट का बोर्ड नजर आ रहा है सेल्फी पाइंट आ जाता है यहां पर के आजकल दीपावली महस्वा मिला भी लगा हुआ है और अब आप लोग इंतियार कीए मेरे अगले मेट्रो पर बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो का और तक तक के लिए टेक केर एंड गुडबाई